प्यारे विद्यार्थियों, आज हम उड़ान कार्यपुस्तिका चरण तीन के अंतर्गत कक्षा आठवीं विषय हिंदी के अध्याय तेरह बाज और सांप कहानी का उड़ान कार्यपुस्तिका का कार्य करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, आपको उड़ान कार्यपुस्तिका चरण तीन का हल प्रारूप अन्य किसी चैनल पर नहीं मिलेगा। आपको उड़ान चरण तीन का हल प्रारूप केवल Navjal Education Silarpur मिलेगा। तो आप अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें। अब देखिए, गतिविधि एक है। ये एक अपठित गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश को हमें ध्यानपूर्वक पढ़ना है और प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पालतू जानवर किसे कहते हैं? घर पर पाले जाने वाले जानवर को पालतू जानवर कहते हैं। निम्न में से पालतू जानवर कौन सा है? गाय पालतू जानवर है। गद्यांश में पालतू कुत्ते का नाम रोगन है। रोगन को खाने में क्या पसंद था? दूध और रोटी। रोगन कितने साल का था? तीन साल का था। रोगन की क्या क्या विशेषताएं थी? वो चंचल था, सक्रिय था, तेज आवाज थी, रखवाली करता था। गद्यांश में आए पालतू जानवरों के नाम लिखो। गाय, भैंस, बकरी और कुत्ता। आप किस जानवर को पालतू बनाकर रखना चाहोगे और लिखें कि उसकी देखभाल कैसे करोगे। मैं समय और स्थान आदि आवश्यक साधन उपलब्ध होने पर गाय पालना पसंद करूंगा। गाय बहुत सीधी होती है, इसे पालना आसान है। मैं उसकी देखभाल अच्छी तरह से करूंगा, उसका उसको हरा चारा प्रदान करूंगा। लोग घर में पालतू जानवर किस लिए रखते हैं, सोचकर लिखो। लोग घर में पालतू जानवर इसलिए रखते हैं क्योंकि पालतू जानवर अपने मालिकों को खुशी देते हैं और ये खुशी पारस्परिक होती है या आपसी होती है। क्या पालतू जानवर आप पालतू जानवर रखना चाहोगे? पालतू जानवर के रूप में कौन सा जानवर रखना चाहोगे और क्यों? मैं पालतू जानवर रखना मैं पालतू जानवर रखना चाहता हूँ तो मैं गाय को रखना चाहूँगा। इससे हमें दूध, गोबर, गौमूत्र मिलता है। अब गतिविधि दो है। ये विराम चिन्ह की परिभाषा दी गई है और ये विराम चिन्ह दिए गए हैं और इसके अनुसार हमें प्रश्नों के उत्तर देने। निम्नलिखित विराम चिन्हों का सही मिलान कीजिए। अल्प विराम का ये होगा, प्रश्नवाचक का ये होगा, योजक चिन्ह का उदाहरण ये होगा, विस्मयादिबोधक का उदाहरण ये होगा। पिताजी आप कहाँ गए हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह लग जाएगा। भाई और बहन में ये योजक चिन्ह लग जाएगा। दादाजी बाजार जा रहे हैं, पूर्ण विराम लग जाएगा। ये प्रश्नवाचक है, ये विस्मयादिबोधक है, ये पूर्ण विराम है, ये अल्प विराम है। सही विराम चिन्ह लगाइए। तो यहाँ ये प्रश्नवाचक वाला सही है, ये प्रश्नवाचक हो गया। अमन रमेश और अच्छे मित्र हैं, यहाँ अल्पविराम हो गया। सही मिलान करना है। आश्चर्य प्रकट करने के लिए विस्मयादिबोधक हो जाएगा, थोड़ा रुकने के लिए अल्पविराम हो जाएगा, प्रश्न पूछने के लिए प्रश्नवाचक हो जाएगा, दो शब्दों को जोड़ने के लिए योजक चिन्ह हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्यों में सही और गलत पर चिन्ह लगाइए। वाक्य की समाप्ति के ऊपर विस्मयादिबोधक चिन्ह लगता है, ये गलत है, पूर्ण विराम लगता है। अर्ध विराम चिन्ह प्रयोग वाक्य में थोड़ा ठहरने के लिए किया जाता है, सही है। किसी शब्द या उपवाक्य के नीचे रेखांकित चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ये सही है। निम्नलिखित वाक्यों में सही विराम चिन्ह युक्त वाक्य चुनना है, तो ये वाला सही है। निम्नलिखित चिन्हों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। अब ये पूर्ण विराम का चिन्ह है। मोहन नारनौल जा रहा है, ये विस्मयादिबोधक विराम चिन्ह है। अरे वाह, रमेश ने कक्षा में टॉप किया, ये प्रश्नवाचक का अजय कहाँ रहता है, ये प्रश्नवाचक लगा दिया। ये कोष्टक चिन्ह है। आपका व्यवहार बर्ताव हर कोई जानता है। अल्प विराम चिन्ह से संबंधित कोई दो वाक्य लिखिए। राम, मोहन, श्याम और अजय यहाँ आएँगे। हाँ, मैं ये चित्र बना लूँगा। अब ये प्रश्न दस है। इस अनुच्छेद के में हमें क्या है, विराम चिन्ह लगाने हैं। तो हमने एक तो यहाँ लगा दिया ये विराम चिन्ह, ये पूर्ण विराम आ गया, देखिए। फिर यहाँ पूर्ण विराम आ गया, ये अल्प विराम आ गया, फिर यहाँ पूर्ण विराम आ गया। अब ये देखिए गतिविधि तीन है। मुहावरा की परिभाषा दी गई है। मुंह में पानी आना, ये मुंह में पानी आ रहा है। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना।
मुहावरों का मिलान करना, जान पर खेलना, प्राणों को संकट में डालना, कान का कच्चा किसी बात पर विश्वास कर लेना, बाएं हाथ का खेल बहुत सख्त कार्य, रंग में भंग डालना, आनंद में बाधा डालना। निम्नलिखित मुहावरों के सही अर्थ वाला विकल्प चुनकर कोष्ठक में निशान लगाइए। अकल का दुश्मन महामूर्ख, पानी पानी होना, शर्मिंदा होना। सही उत्तर छांटिए। नाक में दम करना, तंग करना। रिक्त स्थान में उचित मुहावरे का प्रयोग करना। पढ़ाई में मेहनत कर मैं अपने पैरों पर खड़ा हो सकता हूँ। सच्चे सैनिक देश की रक्षा के लिए प्राणों की आहुति लगा देते हैं। अब रिक्त स्थान भरना है। परीक्षा में अंक कम अंक आने पर पिताजी का माथा ठनकने लगा। रवि कक्षा का मॉनिटर बनते ही सब पर अपनी धाक जमाने लगा। धाक जमाना। रमन अपने माता पिता की आंखों का तारा है, ये हमने कर दिया। अब देखिए, ये मुहावरों का मिलान करना है। आसमान सिर पर उठाना, बहुत शोर करना, गले पड़ जाना, पीछे पड़ना, उल्लू बनाना, मूर्ख बनाना, कलेजा ठंडा होना, चैन पड़ना। अब देखिए, दांत खट्टे करना मुहावरे का अर्थ है बुरी तरह हराना। भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना के युद्ध में दांत खट्टे कर दिए। ईंट का जवाब पत्थर से देना, करारा जवाब देना। विश्व कप मैच में भारतीय टीम ने सामने वाली सामने वाली टीम को ईंट का जवाब पत्थर से दिया। ईद का चांद होना, बहुत दिनों के बाद दिखाई देना। अरे तुम तो ईद के चांद हो गए हो, कभी दिखाई नहीं देते। कान भरना, चुगली करना। रमा कान भरने में सबसे आगे, इसलिए मैं उससे मन की बात नहीं करता। निम्नलिखित वाक्य के लिए उचित मुहावरा बनाइए। बहुत कम अंतर होना, उन्नीस बीस का अंतर होना, कपटी मित्र आस्तीन का सांप, स्वयं को हानि पहुंचाना, अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना, अज्ञानियों में अल्प ज्ञान वाला अध गगरी छलकत जाए। निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति उचित मुहावरे से कीजिए। शिवाजी ने औरंगजेब के दांत खट्टे कर दिए। महात्मा गांधी के बारे में कुछ कहना सूरज को दीपक दिखाना है। मैंने राम से पैसे उधार लिए तो वह खालिस्तान कहने लगा। ये लोकोक्ति या मुहावरा तुम्हें खुद करना है।